हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा YouTube channel G4guddu Classes में स्वागत है। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे class 10 का maths, जिसमें पहला chapter है Real Numbers। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं Real Numbers, ठीक है। <clears throat> तो Real Numbers, तो दोस्तों Real Numbers का मतलब होता है वास्तविक संख्या। Real Number का मतलब क्या होता है? वास्तविक संख्या, ठीक है। Real Number का मतलब होता है वास्तविक संख्या, Hindi में इसको वास्तविक संख्या कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ लिखा हुआ है real numbers, real number constitute the union of all rational and irrational number. कहने का मतलब है कि Real Number में कौन कौन सा नंबर आते हैं? सभी रेशनल और Irrational number, दोनों रेशनल और Irrational number दोनों किसके अंतर्गत आते हैं? Real Number के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। दोनों इरेशनल और इरेशनल दोनों Real Number के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। सेकेंड पॉइंट लिखा हुआ है any real number can be plotted on the number line, ठीक है। कोई भी Real Number को हम नंबर लाइन पर प्लॉट कर सकते हैं, नंबर लाइन पर उसको दर्शा सकते हैं, ठीक है। तो Real Number एक ऐसा नंबर होता है जिसको हम नंबर लाइन पर दर्शा सकते हैं, और सभी रेशनल और Irrational number, सभी परिमेय और अपरिमेय संख्या Real Number ही होती है, ठीक है। एग्जाम्पल हम देख लेंगे Real Number का, जैसे जीरो हो गया, वन हो गया, टू हो गया, माइनस थ्री हो गया, माइनस टू हो गया, माइनस थ्री बाई फोर हो गया, माइनस सेवन बाई एट हो गया, ठीक है। जितना भी ये सब नंबर है सब क्या है? Real Number है, ठीक है। जितना भी नंबर है ये सब क्या है? Real Number है। अब दोस्तों आगे चलते हैं, आगे है यूक्लिड्स डिवीजन लेमना। ये क्या होता है? यूक्लिड डिवीजन लेमना ये क्या होता है? तो यूक्लिड, यहाँ लिखा हुआ है Euclid, Euclid division lemma state that the given two integers a and b there exist a unique pair of integers q and r such that a equal to b into q plus r and zero, r zero less than और equal to r less than b, ठीक है। ये चीज लिखा हुआ है। मतलब यूक्लिड डिवीजन लेमना क्या कहता है? स्टेट दैट कि दो गो इंटीजर जब होता है ए एंड बी, दो, दो गो इंटीजर जब हमारे पास ए एंड बी है, ठीक है, तो उसके पास क्या होता है? एक unique pair of integer, integers होता है जो कि क्यू और आर होता है, जो कि क्यू और आर होता है, जिसमें रिलेशन क्या होता है? A equal to B into Q plus R, ठीक है।
यही इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं यूक्लिड डिवीजन लेमना, ठीक है। This lemma is essentially equivalent to, ये, ये जो लेमना होता है वो किसके इक्विवेलेंट होता है, किसके समकक्ष होता है, हम लोग डिवाइड में पढ़ते हैं ना, डिविडेंड बराबर divisor into quotient plus remainder, dividend equal to divisor plus quotient plus remainder. तो यहाँ पर ये क्या हो गया, डिविडेंड हो गया, बी क्या हो गया, डिवाइसर हो गया, क्यू क्या हो गया, क्वोशेंट हो गया, आर क्या हो गया, रिमाइंडर हो गया, ठीक है। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में हम क्या कर सकते हैं, for a given pair of dividend, for a given pair of dividend and divisor the quotient and remainder obtained are going to be unique. सीधी सी बात है कि कोई भी मेरे पास डिविडेंड दिया हुआ है और डिवाइसर दिया हुआ है, ठीक है, तो अलग-अलग डिवाइसर और डिविडेंड के लिए, के लिए अलग-अलग क्या होगा, कोसेंट और रिमाइंडर होगा, ठीक है। अलग-अलग डिवाइसर और डिविडेंड के लिए अलग-अलग कोसेंट और रिमाइंडर होगा। जिससे कि मान लीजिए मेरे पास फोर एक डिवाइसर है, ठीक है, और नाइन एक डिविडेंड है, तो इसको हम जब डिवाइड करेंगे तो फोर टू जा एट, नाइन में से एट गया वन, ठीक है, कितना आया क्वोशेंट टू, रिमाइंडर कितना आया वन, ठीक है। अब लेते हैं हम थ्री, डिवाइसर थ्री लेते हैं और एक नंबर लेते हैं टेन, डिविडेंड टेन लेते हैं, थ्री थ्री जा नाइन, टेन में से नाइन गया वन, यहाँ पर कितना बचा रिमाइंडर वन, क्वोशेंट कितना आया थ्री। तो क्या देखने को मिला, ये देखने को मिला कि जब हम फोर और एट लिए क्या चीज़ डिविडेंड और डिवाइसर, तो रिमाइंडर कितना आया, रिमाइंडर आया फोर और नाइन लिए थे ना, रिमाइंडर कितना आया, रिमाइंडर वन आया और क्वोशेंट टू आया। लेकिन जब हम डिवाइसर थ्री लिए और डिविडेंड टेन लिए तो रिमाइंडर वन आया और क्वोशेंट थ्री आया। तो क्या होता है, इसके लिए अलग है और इसके लिए अलग है, यही ये पॉइंट कहना चाह रहा है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, तो आगे है, आगे क्या है, यूक्लिड्स डिवीज़न एल्गोरिथम। ये क्या होता है, तो यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिथम, तो Euclid division algorithm is a method use to find a HCF of two numbers say A and B where A greater than B. तो यू-, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम जो है कुछ नहीं है, एक मेथड है। क्या है, मेथड है। क्या चीज़ का मेथड है, एचसीएफ निकालने का। एचसीएफ मतलब महत्तम समापवर्तक, हाई कॉमन फैक्टर निकालने का एक तरीका है, एक तरीका है जिसको क्या बोलते हैं, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम, ठीक है। We apply Euclid division lemma to find two, find two integers q and r such that a, a बराबर b, a equal to b into q plus r and q, q less than और equal to r less than b। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें किसका यूज करते हैं, यूक्लिड्स डिवीजन लेमना का यूज करते हैं, जिसमें क्या होता है कि ए और बी का यूज करके दो ठो और निकालते हैं क्या चाहिए, इंटीजर क्यू एंड आर।
ए और बी क्या होता है, डिवाइसर और डिविडेंड होता है। तो डिवाइसर और डिविडेंड को एक दूसरे में क्या करते हैं, ऑपरेशन करते हैं, तो क्यू एन आर आता है, ठीक है, क्यू एन आर होता है, जो कि आर क्या होता है, जी या तो जीरो के बराबर होता है या तो जी जीरो से बड़ा होता है, लेकिन डिवाइसर से क्या होता है, छोटा होता है, ठीक है। आगे क्या है, इफ आर बराबर zero the H C F is B. अगर आर बराबर जीरो आ जाता है तो एच सी एफ क्या होता है, B. We apply Euclid division lemma to be the, the divisor and the R the remainder to get another pair of quotient and remainder. ये पढ़ने से नहीं समझ में आएगा, इसको करके देखना होगा। तो क्या है, देखिए क्या है सही, जैसे कि मान लीजिए हमको एट और एट और एट और किसका, एट और मान लीजिए थर्टी टू का एच सी एफ निकालना है, ठीक है। तो सब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यह है कि थर्टी टू ग्रेटर देन एट, यानी कि एट से क्या करेंगे, थर्टी टू में डिवाइड करेंगे, ठीक है। एट से क्या करेंगे, थर्टी टू में डिवाइड करेंगे, तो एट फोर जा थर्टी टू, ठीक है, कट गया, यानी कि रिमाइंडर कितना आ गया, जीरो। तो यहाँ पर ये बोल रहा है लाइन कि अगर जो रिमाइंडर जीरो आ जाता है तो सी एफ यही वाला हो जाता है बी, इसी को बी माना माना है, यही क्या हो जाता है, यही जो डिवाइसर हो जाता है, यही क्या हो जाता है, एच सी एफ हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर जो H C F one, H C F zero नहीं आता, सॉरी, अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आता है तो फिर से क्या करते हैं, फिर से क्या करते हैं, जब रिमाइंडर जीरो नहीं आता है तो क्या करते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। आगे कैसे बढ़ते हैं, जैसे कि मान लीजिए हमको निकालना है फोर्टी, ठीक है, और फोर्टी का निकालना है और किसका निकालें, थर्टी फाइव का निकालना है, ठीक है, एच सी एफ निकालना है, तो थर्टी फाइव से डिवाइड करेंगे फोर्टी में, फोर्टी एक बार में जाएगा, बच जाएगा फाइव, जीरो नहीं आया रिमाइंडर। तो अब क्या करेंगे, इसको क्या बनाते हैं, इसको पहले जो डिवाइसर था उसको क्या बना देंगे, यहाँ पे डिविडेंड बना देंगे, ठीक है, फाइव सेवन या थर्टी फाइव। अब कब तक ऐसा, ऐसा करेंगे, जब तक कि यहाँ जीरो ना आ जाए, तो जीरो तो आ गया, तो ये वाला क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा, ठीक है। यही है क्या चीज़, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम, ठीक है। आगे चलते हैं, तो आगे क्या है, आगे है the fundamental theorem of arithmetic. Arithmetic का कुछ थ्योरम होता है जिसको यहाँ पे फंडामेंटल थ्योरम कहा गया है, ठीक है। प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होता है, सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन, जिसको हम लोग क्या कहते हैं Hindi में, अभाज्य गुणनखंड। तो आखिर में प्राइम फैक्टराइजेशन, अभाज्य गुणनखंड होता क्या है, तो prime factorization is the method, method of expressing a natural number as a product, product of prime number. तो प्राइम फैक्टराइजेशन एक प्रकार का मेथड है जिसमें क्या होता है कि natural number को, natural number को natural number को अभाज्य संख्या के गुण, अभाज्य संख्या के गुणन के रूप में उसको व्यक्त करते हैं, अभाज्य संख्या के गुना के रूप में, ठीक है। जैसे कि यहाँ देखिए कि थर्टी सिक्स क्या है, प्राइम नंबर है, सॉरी प्राइम नंबर है, natural number है, तो थर्टी सिक्स को two into two into three into three में व्यक्त किया गया, ठीक है। उसी प्रकार से मान लीजिए मेरे पास नंबर है फोर्टी एट, तो फोर्टी एट को लिख सकते हैं two into two into two into two into two two जा फोर, फोर टू जा एट, टू एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा एटीन। तो ये क्या हुआ, प्राइम नंबर हुआ सब। ये क्या हुआ, natural number हुआ, ठीक है। तो natural number को, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ प्राइम नंबर के रूप में बदलने का जो प्रोसेस होता है उसी को क्या बोला जाता है, प्राइम फैक्टराइजेशन कहा जाता है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। तो आगे है हमारा फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक, वही है, वही है जिसमें लिखा हुआ है कि the fundamental theorem of arithmetic state that the prime factorise factorization for a given number is unique if the arrangement of the prime factorization is ignored, ठीक है। The fundamental theorem of arithmetic state that the prime factorization for a given number is unique. ये फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक ये कहता है कि जो किसी भी नंबर का जो प्राइम फैक्टराइजेशन होता है वो क्या होता है, यूनिक होता है। क्या होता है, यूनिक होता है, ठीक है। उसको, उसको क्या करते हैं, किसी भी तरीका से अरेंज किया जा सकता है। जैसे है ना, इसको two into two into three into three लिखा, फिर क्या करें, टू को इधर कर दिया, थ्री को इधर कर दिया, मतलब ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर क्या है कि therefore thirty six is represented as a product of prime factors. Thirty six को क्या किया गया, प्राइम फैक्टर्स के रूप में, प्राइम फैक्टर्स के प्रोडक्ट के रूप में इसको रिप्रेजेंट किया गया, ठीक है, जो कि टू है और थ्री है। टू कितना है, टू टाइम्स, और थ्री भी two times, ignoring the arrangement of the factors, जिसमें क्या किया गया, इसका जो फैक्टर है उसको इग्नोर कर दिया गया, उसको अरेंज को नहीं देखा गया कि कौन किधर है, टू किधर है, थ्री किधर है, कोई भी किसी को किधर भी लिख सकते हैं तब पर भी वही होगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं। तो आगे है हमारा method of finding LCM, method of finding LCM, ठीक है। Sorry method of finding LCM है, सबसे पहले एलसीएम है, एलसीएम के बारे में। तो example to find the least common multiple LCM of thirty six and fifty six, यहाँ पर सबसे पहले एग्जाम्पल से बताया है, ठीक है। तो क्या तरीका होता है, सबसे पहले क्या होता है, दो तरीका होता है। एक तो तरीका होता है प्राइम फैक्टराइजेशन, एक पहला तरीका होता है, पहला तरीका होता है प्राइम फैक्टराइजेशन और सेकेंड होता है डिवीजन मेथड, सेकेंड होता है डिवीजन मेथड, ठीक है।
लेकिन यहाँ पे प्राइम फैक्टराइजेशन बताया है, ठीक है। तो सबसे पहले थर्टी सिक्स और फिफ्टी सिक्स का पूछा है, तो थर्टी सिक्स को क्या प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेंगे, फिफ्टी सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेंगे। अब देखेंगे दोनों में कॉमन कौन है, टू है कॉमन, ये भी है कॉमन, तो इसको लिख लिया। The common, the common prime factor is two into two, ये क्या है टू इंटू टू दोनों में कॉमन है, ठीक है। The uncommon prime factor है थ्री इंटू थ्री, ये क्या है अनकॉमन है, थ्री इंटू थ्री इसमें है बट इसमें नहीं है, टू इंटू सेवन इसमें है बट इसमें नहीं है, ठीक है, ठीक है। अब एलसीएम ऑफ थर्टी सिक्स एंड फिफ्टी तो क्या होगा, जो सबको मल्टीप्लाई किया जाता है, जो कॉमन है और जो अनकॉमन है उसको सबको क्या किया जाता है, एक साथ मल्टीप्लाई किया जाता है, उसी को क्या बोलते हैं एलसीएम। एलसीएम का फुल फॉर्म क्या होता है, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है। अगर किसी को एलसीएम नहीं आता हो तो कमेंट बॉक्स में लिख देना कि सर एलसीएम का एक वीडियो बनाइए, हम बना देंगे अलग से, ठीक है। आगे चलते हैं। अब है मेथड ऑफ फाइंडिंग एचसीएफ, और ये तो हम लोग अभी नोट्स पढ़ रहे हैं ना, जब एक्सरसाइज पढ़ेंगे तब अच्छे से समझ में आएगा, वहाँ पे क्लियर कर देंगे किस प्रकार से एचसीएफ निकाला जाता है, किस प्रकार से एलसीएम पढ़ा जाता है। ये तो अभी थ्योरी पढ़ रहे हैं जो कि नोट्स है, ठीक है। अब पढ़ते हैं मेथड ऑफ फाइंडिंग एचसीएम। तो HCF can be, HCF can be found using two method. HCF को दो मेथड के द्वारा फाइंड किया जाता है, prime factorisation, Euclid's division algorithm. पहला हो गया प्राइम फैक्टराइजेशन, दूसरा हो गया यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम, जिसको डिवीजन मेथड भी कहा जाता है, ठीक है। पहला है प्राइम फैक्टराइजेशन, तो इसमें क्या किया जाता है, तो given two numbers we express both the them as a product of their respective prime, prime factors, then we select the prime factors that are common to both the numbers. इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है प्राइम फैक्टराइजेशन में, जैसे दो काम को निकालना है, जैसे मान लो एट का और हमको निकालना है ट्वेंटी का, प्राइम एचसीएफ निकालना है, तो इसको तोड़ेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन में two into two into two, इसको भी तोड़ेंगे टू इंटू टू इंटू क्या फाइव। तो इसमें देखेंगे कि कॉमन कौन है, तो ये दोनों कॉमन है, है ना, यानी कि two into two, two into two क्या है कॉमन है, तो यही टू इंटू टू इसका क्या हो गया एचसीएफ हो गया, यानी कि फोर, ठीक है। तो यही बोल रहा है कि दोनों को क्या करते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं और उसमें जो कॉमन होता है वही उसका एचसीएफ हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे example to find the HCF two, तो वही, वही किया हुआ है, ट्वेंटी को तोड़ा two into two into five, twenty four को तोड़ा two into two into two into three, the factor of two into two into दोनों में क्या है कॉमन, ये, ये कॉमन है two into two two into two, तो यही इसका क्या हो गया एचसीएफ हो गया, एचसीएफ हो इतना इतना, ठीक है, फोर क्या हो गया एचसीएफ हो गया, ठीक है, सिंपल है। अगर किसी को एचसीएफ निकालने में कंफ्यूजन हो रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना, हम एलसीएम और एचसीएफ का अलग से वीडियो बना देंगे, और अभी तो चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें तो क्लियर होगा ही, ठीक है।
अभी प्राइम फैक्टराइजेशन से एचसीएफ निकालने के लिए देखें, अब देखते हैं यहाँ पे यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम से किस प्रकार से निकालते हैं। तो it is the repeated use of Euclid division lemma to find the HCF of two numbers. ये क्या है, रिपीटेड मतलब बार बार यूज करते हैं। कब तक, कब, कब तक यूज करते हैं, जब तक रिमाइंडर जीरो ना आ जाए। जब तक रिमाइंडर जीरो ना आ जाए तब तक यूक्लिड डिवीजन लेमना को बार बार यूज करके एचसीएफ, किसी भी दो नंबर का एचसीएफ फाइंड करते हैं। ठीक है, जिसे कि यहाँ एग्जाम्पल दिया हुआ है एटीन और थर्टी का क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है। ठीक है, तो क्या किया सबसे पहले यहाँ पे छोटा वाला नंबर से बड़ा वाला में डिवाइड किया, कितना बार भी डिवाइड किया, वन टाइम्स में। ठीक है, तो रिमाइंडर कितना आएगा, ट्वेल्व आया। अब क्या है कि इसको डिवाइसर बना दिया, इसको क्या किया, डिवाइसर बना दिया। ठीक है, और डिविडेंड किसको बना दिया, पहले से जो डिवाइसर, यानी कि डिवाइसर इसमें डिविडेंड बनते जाता है और रिमाइंडर डिवाइसर बनते जाता है। डिवाइसर जो है डिविडेंड बनते जाता है, यानी कि यहाँ वाला यहाँ आते जाता है। ठीक है, तो ट्वेल्व को फिर, फिर वन टाइम्स दिए, ट्वेल्व बन जा ट्वेल्व, फिर सिक्स बचा, फिर सिक्स को क्या बना दिए, डिवाइसर बना दिए, फिर ट्वेल्व यहाँ पे लाए, ट्वेल्व को फिर दिए टू, टू टाइम्स टू डिवाइड किए, सिक्स टू जा ट्वेल्व, अब क्या इतना आ गया जीरो। तो जब तक जीरो ना आए तब तक यही प्रोसेस, प्रोसेस को रिपीट किया जाता है। इसी को बोलते हैं <clears throat> यूक्लिड एल्गोरिथम लेमना। ठीक है, इसी को कहा जाता है क्या, यूक्लिड डिवीजन लेमना। आगे चलते हैं अब, product of two numbers. Simple है, देखो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, कौन सा टू नंबर, जिस दो नंबर का हमको एलसीएम निकालना है, जिस दो नंबर का एलसीएम निकालना है उस दो नंबर का प्रोडक्ट जो होता है उसके एचसीएफ और एलसीएम के बराबर होता है। ठीक है जी, फिर से, जिस नंबर का हमको एलसीएम निकालना है, एचसीएफ एलसीएम निकालना है, उसका गुणनफल, उसका प्रोडक्ट उसके एचसीएफ और एलसीएम के बराबर होता है। जैसे for any two positive integer A and B, जैसे कि दो कोई ए एंड बी है, इसका एचसीएफ कुछ, इसका एचसीएफ कुछ होगा, इसका एलसीएम कुछ होगा, तो इसको ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और उसका एलसीएम एलसीएम को मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों क्या होगा, बराबर होगा। ठीक है, जिसे, जिसे यहाँ पे दिखाया गया है कि थर्टी सिक्स है और फिफ्टी सिक्स, ये दोनों का एलसीएम कितना है, टू थाउजेंड सिक्सटीन है। ठीक है, और इसका एचसीएफ की, इसका एलसीएम की नहीं, ये दोनों का प्रोडक्ट है, सॉरी, ये दोनों का प्रोडक्ट कितना है, टू थाउजेंड सिक्सटीन है। ये इस दोनों का प्रोडक्ट कितना है, टू थाउजेंड सिक्सटीन है। और इसका एलसीएम कितना है, इस एलसीएम कितना है, फाइव हंड्रेड फोर। अब एलसीएम कितना है, एलसीएम है फाइव हंड्रेड फोर, और एचसीएफ कितना है, फोर। तो जब ये दोनों को मल्टीप्लाई किया और ये दोनों को मल्टीप्लाई किया, क्या हो गया, दोनों बराबर हो गया। ठीक है, तो वही लिखा हुआ है, देखिए छत्तीस गुने छप्पन, product of two number equal to HCF into LCM, दोनों क्या होता है, बराबर होता है। ठीक है, यानी कि किसी भी दो नंबर का प्रोडक्ट उसके एचसीएफ और एलसीएम के बराबर होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब यहाँ पे लिखा हुआ है applications of HCF and LCM in a word problems. अब यहाँ पर, यहाँ पर ये क्या बोल रहा है, यहाँ पर ये बोल रहा है कि जो वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन आता है जैसे इसका यूज कहाँ है, ये तो हम लोग निकालने सीखे कि एचसीएफ किस प्रकार निकाला जाता है और एलसीएम किस प्रकार निकाला जाता है। ठीक है, अब इसका यूज कहाँ पे है, तो इसका यूज कहाँ पे है, जैसे मान लीजिए कि हम लोग, जैसे मान लीजिए कि हम लोग एक डायरेक्शन में चलना स्टार्ट किए, हम चले एट के स्पीड से, ठीक है, आठ, हम, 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 हम चले आठ घंटा पहले, आप चले दस घंटा, ठीक है, तो दोनों आगे जाके किस बिंदु पर मिलेंगे, ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन बनाने के लिए H C F L C M का यूज करते हैं। ठीक है, तो LCM can be use to find the point of common occurrence. तो एलसीएम का यूज कहाँ किया जाता है, point of common occurrence. Common occurrence को फाइंड करने के लिए एलसीएम का यूज किया जाता है। ठीक है, कॉमन ऑकरेंस को फाइंड करने के लिए, जैसे कि मान लीजिए ये है सर्कल है, यहाँ से हम चलना स्टार्ट किए, हम यहाँ से चलना स्टार्ट, किस टाइम होगा कि दोनों हम लोग एक बिंदु पर मिलेंगे, तो इस टाइप के क्वेश्चन बनाने के लिए हम लोग एलसीएम का यूज करते हैं। ठीक है, this could be the common ringing of bells that ring the different frequencies. फिर, फिर एगो घंटी वाला क्वेश्चन आता है, तो एक बेल इतना देर में बजता है, एक बेल इतना देर में बजता है, एक बेल इतना देर बाद, बाद बजता है, तो सभी बेल कब एक साथ बजेंगे, तो इस टाइप के क्वेश्चन बनाने के लिए भी एलसीएम का यूज करते हैं। ठीक है, फिर है कि at time which two person running at different speed meet and so on. वही मान लीजिए कि दो आदमी एक अलग अलग स्पीड से दौड़ रहे हैं, तो वो क-, कौन सा ऐसा टाइम होगा जिस पर वो दोनों मिलेंगे एक दूसरे से। ठीक है, तो इस टाइप का क्वेश्चन बनाने के लिए हम लोग H C F L C M का यूज करते हैं। ठीक है, ये था एप्लीकेशन एच सी एफ और एल सी एम का। आगे चलते हैं, यहाँ पर है revising, revising irrational number, revising irrational numbers. सबसे पहले जानते हैं Irrational number होता क्या है, तो any number that can not be expressed in the form of P by Q where P and Q are integers and Q not equal to zero. Irrational number कहते किसको है, जिसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं, जहां Q not equal to zero. जिस नंबर को हम पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं उसको क्या बोलते हैं, Irrational number कहा जाता है, Hindi में परिमेय संख्या कहा जाता है। ठीक है, इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, रूट टू। ठीक है, क्यूब फोर हो जाएगा, <clears throat> रूट टू हो जाएगा, ठीक है, पाई हो जाएगा, एंड सो ऑन, बहुत सारा। ये सब क्या है, Irrational number है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। आगे क्या है, नंबर्स थ्योरी इंटरेस्टिंग रिजल्ट। अब नंबर थ्योरी है, कुछ इंटरेस्टिंग रिजल्ट है नंबर थ्योरी का, ठीक है। जिसे if a number, if a number, यदि एक number p divides a square then p divides a. Example, ये क्या बोल रहा है ना कि अगर कोई नंबर मान लीजिए पी है, ठीक है, अगर कोई नंबर पी है ए स्क्वायर को डिवाइड करेगा, ठीक है, तो पी ए को भी डिवाइड करेगा, ठीक है। पी अगर ए स्क्वायर को भी डिवाइड करेगा तो पी ए को भी डिवाइड करेगा, या पी अगर ए को डिवाइड करेगा तो पी ए स्क्वायर को भी डिवाइड करेगा। ये कहना चाह रहा है ये। कैसे, इसको समझते हैं। जिसे थ्री से डिविजिबल है सिक्स, सिक्स क्या है, थ्री से डिविजिबल है, लेकिन थर्टी सिक्स भी थ्री सिक्स थ्री से क्या होगा, डिविजिबल होगा। थर्टी सिक्स यानी कि सिक्स का स्क्वायर, तो यही कहना चाह रहा है, ठीक है, समझ में आ गया होगा। फिर से जिसे, जिसे फोर से एट डिविजिबल है, फोर से एट क्या है, डिविजिबल है, तो एट का स्क्वायर यानी कि सिक्सटी फोर भी फोर से डिविजिबल होगा। इसका कहने का मतलब यही है, ठीक है। आगे, the sum of difference of a rational and irrational number is irrational. The sum और डिफरेंस कहा कह रहा है कि अगर जे हम एक Rational number को जोड़ते हैं, एक Rational number को जोड़ते हैं और एक Irrational number को जोड़ते हैं या घटाते हैं, एक, एक दो गो, दो गो नंबर को जोड़ते हैं या घटाते हैं, तो अगर जो उसमें से एगो Rational number है और एगो Irrational number है, अगर जो दोनों को जोड़ते हैं या घटाते हैं तो हमेशा क्या आएगा, Irrational number आएगा, ठीक है। जैसे कि मान लिया, मान लीजिए हमारे पास रूट थ्री एक Irrational number है, टू एक Rational number है, तो इसको जोड़े तो क्या आया, Irrational number आया। अब अगर जिसको घटाएंगे भी तो क्या आएगा, ये Rational number आएगा, ठीक है। तो इस पॉइंट का कहने का मतलब यही है, ठीक है। आगे, root p is a irrational when p is a prime. For example seven is a prime number and root seven is irrational. The above statement is can prove by the method of proof by contradiction. यहाँ पर कहने का मतलब है कि देखिए यहाँ पर ये बोल रहा है कि अगर रूट पी एक इरेशनल होगा कब, जब पी एक क्या है, प्राइम नंबर है। पी क्या होना चाहिए, प्राइम नंबर होना चाहिए। पी एक प्राइम नंबर होना चाहिए। कैसे प्राइम नंबर होना चाहिए, जैसे देखिए अगर यहाँ पर रूट लिखे, ठीक है, अगर यहाँ फोर लिख दिए तो ये क्या होगा, Irrational number होगा? नहीं, नहीं होगा इरेशनल। क्यों? क्योंकि इसका रूट टू हो जाता है, ये सोल्व हो जाता है। लेकिन अगर यहाँ हम यहाँ पर रूट है, यहाँ पे सेवन लिख दिए, सेवन क्या है, प्राइम है, तो इसका रूट निकलेगा नहीं, इसीलिए क्या हो जाता है, Irrational हो जाता है। तो ठीक है, तो रूट के अंदर कोई भी नंबर अगर रूट के अंदर प्राइम नंबर होगा तो वो क्या होगा, Irrational number होगा। कहने का मतलब यही है इस पॉइंट का, ठीक है। आगे चलते हैं। तो यहाँ पर ये बोल रहा था कि इस टाइप के नंबर को, इस टाइप के नंबर को क्या प्रूव करना पड़ता है कि रूट सेवन एक इरेशनल है कि नहीं है, इसको प्रूव करके दिखा। बोलता है ना कि प्रूव कीजिए कि रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो रूट सेवन इज इरेशनल, तो इसको एक मेथड के द्वारा प्रूव किया जाता है जिसको बोलते हैं proof by contradiction. Proof by contradiction बोला जाता है, ठीक है। क्या है प्रूफ बाय कॉन्ट्राडिक्शन, जान लेते हैं थोड़ा सा। प्रूफ बाय कॉन्ट्राडिक्शन क्या है, तो in the method of contradiction to check whether a statement is true. इसमें क्या किया जाता है कि कोई स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है, ये चेक किया जाता है। मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन में ये चेक किया जाता है कि कोई स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है, ये चेक किया जाता है। जिससे लिखा हुआ है कि रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है, root seven is a irrational number. तो उसको चेक करना है हमको कि रूट सेवन एक Irrational number है, उसको प्रूव करके दिखाना है, तो इस मेथड का हम लोग अपनाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, we assume that given statement is true. हम लोग उसको क्या मान लेते हैं, ट्रू मान लेते हैं। Assume that the given statement is true. We arrive at some result which contradicts our assumption. लेकिन क्या होता है, लेकिन क्या होता है कि कुछ कुछ ऐसा एजम्पशन आने लगता है जिसके चलते हम लोगों का क्या होता है, रिजल्ट कॉन्ट्राडिक्ट करने लगता है। और हमारा एजम्पशन को रिजल्ट ऐसा ऐसा आने लगता है जो हम लोग मानते हैं उसको कॉन्ट्राडिक्ट करने लगता है, काटने लगता है, उसको कटाक्ष करने लगता है, ठीक है। जिसे हम लोग माने हैं कि रूट सेवन एक परिमेय संख्या है, रूट सेवन एक Rational number है, मान लेते हैं, लेकिन ऐसा ऐसा रिजल्ट आने लगता है जिससे कि हम लोग को फिर मानना पड़ जाता है कि रूट सेवन एक Irrational number ही है, Rational number नहीं है, ठीक है। तो इसको किसके द्वारा हम प्रूव किए, thereby proving the contrary, ठीक है, मतलब गलत मान को उसको हम लोग प्रूव कर रहे हैं, करते हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है proof that root seven is irrational लिखा हुआ है। तो एजम्पशन क्या है, रूट सेवन इज इरेशनल मान लिए, रूट सेवन क्या है, Irrational number है, प्रूव करना है कि Irrational number है कि नहीं है, वो तो है ही है, लेकिन प्रूव करके दिखाना है। तो इसको हम एजम्पशन को मान लिए कि हाँ ट्रू, नहीं, इसको मान लिए हम लोग कि रूट सेवन इज रेशनल है, रूट सेवन को रेशनल मान लिए हम लोग। तो क्या हुआ कि ये क्या है, रूट सेवन एक Rational number है, तो इसको पी ए बाई बी के रूप में लिख सकते हैं, जहाँ b not equal to zero. अब ये ए और बी क्या होगा, को प्राइम होगा। ए और बी क्या होना चाहिए, को प्राइम होना चाहिए। को प्राइम का मतलब दोनों का एच सी एफ वन होना चाहिए, ठीक है। तो ऑन स्क्वायरिंग दोनों साइड क्या कर दिया, स्क्वायर, दोनों साइड स्क्वायर करेंगे, रूट सेवन का स्क्वायर करेंगे तो सेवन हो जाएगा, रूट सेवन का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। तो इधर सेवन क्या, इधर ए स्क्वायर बी, तो ए स्क्वायर बराबर सेवन बी स्क्वायर लिख दिया, ठीक है। हेंस सेवन डिवाइड से, अब क्या इसका मतलब क्या, इसका इससे क्या हो रहा है कि सेवन जो है ए को डिवाइड करेगा, सेवन जो है ए को तो डिवाइड करेगा। There exist a number C, there exist a number C that A बराबर सेवन सी, तब ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर सेवन सी, ए को डिवाइड करेगा तो सी आएगा ना, सेवन जब ए को डिवाइड करेगा तो ए को नंबर सी आएगा, दैट ए स्क्वायर बराबर फोर्टी नाइन सी स्क्वायर, ठीक है। तब ए स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, फोर्टी नाइन सी स्क्वायर, यानी कि ए का वैल्यू यहाँ पर बैठा दिया, ए का वैल्यू यहाँ पर बैठाएंगे, ए स्क्वायर बराबर कितना हुआ, फोर्टी नाइन हुआ ना, ए स्क्वायर बराबर फोर्टी नाइन सी स्क्वायर, ठीक है। तो हेंस सेवन बी स्क्वायर बराबर forty nine C square, seven B square बराबर क्या होगा, फोर्टी नाइन सी स्क्वायर, और बी स्क्वायर बराबर seven C square. Hence seven divides B, इसका मतलब हुआ कि सात जो है बी को डिवाइड करेगा, सात जो है बी को डिवाइड करेगा। Since seven is a common factor for both A and B, सात बी को डिवाइड करेगा ए को भी करेगा, इसलिए सेवन क्या है दोनों के लिए कॉमन फैक्टर है। इट कॉन्ट्राडिक्ट्स आवर एजम्पशन, जो कि क्या करता है ये हमारे एजम्पशन को कॉन्ट्राडिक्ट करता है, कटाक्ष कर रहा है, इसलिए that A and B are co prime integer. लेकिन क्या है को ए, ए और बी तो को प्राइम है, लेकिन यहाँ पे को प्राइम नहीं आ रहा है, क्या आ रहा है दोनों का एच सी एफ हो जा रहा है, इसलिए ये हमारे कटाक्ष कर रहा है, हेंस हमारे एजम्पशन को कटाक्ष कर रहा है, कंट्राडिक्ट कर रहा है, इसीलिए hence our initial assumption root seven rational is wrong. तो हमारा जो शुरू जो माने थे कि ये Rational number, ये क्या हो गया, गलत हो गया। Therefore root seven is irrational number, इसीलिए रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ लिख अगला टॉपिक है revisiting rational numbers and their decimal expansion. अब रिविजिटिंग कर रहे हैं किसके बारे में, Rational Numbers के बारे में एंड देयर डेसिमल एक्सपेंशन के बारे में। रिविजिटिंग मतलब दोबारा उसके बारे में देख रहे हैं। तो सबसे पहले क्या है Rational Numbers. तो Rational number किसको कहते हैं, जिसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं उसको क्या बोलते हैं, Rational number कहा जाता है, ठीक है, जहाँ Q not equal to zero, ठीक है। पी और क्यू क्या होता है, integers होता है। एग्जाम्पल क्या हो गया, minus one by two, four by five, one zero, minus three, E T C, ठीक है। सब क्या होगा, एग्जाम्पल्स है Rational number का, ठीक है।
अब क्या है कि Rational number का जो डेसिमल एक्सपेंशन होता है या तो टर्मिनेटिंग होगा या तो नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल्स होगा। दो ही प्रकार का होता है Rational number का डेसिमल एक्सपेंशन, या तो टर्मिन-, टर्मिनेटिंग होगा या तो नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल होगा। तो टर्मिनेटिंग डेसिमल्स किसको बोलते हैं? तो terminating decimals are decimals that end at a certain point. तो टर्मिनेटिंग डेसिमल्स वैसा डेसिमल होता है जो कि कोई ना कोई बिंदु पर जाके खत्म हो जाता है, ठीक है। लेकिन नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल ऐसा होता है जो कि कहीं भी खत्म होने होता नहीं है, वो रिपीट होते रहता है, उसको क्या बोलते हैं? नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल्स कहा जाता है। टर्मिनेटिंग का एग्जांपल हो गया 0.2, 2.56 and so on. Non terminating decimals are decimals where the digits after the decimal point don't terminate, ठीक है। नॉन टर्मिनेटिंग किसको बोलेंगे? जिस, जिस जो पॉइंट टर्मिनेट नहीं होता है, ठीक है, कभी भी वो ख़त्म नहीं होता है, कभी भी वो ख़त्म नहीं होता है, उसको क्या बोलते हैं? नॉन टर्मिनेटिंग बोलते हैं। वो चलते रहता है, चलते रहता है, रिपीट होते जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं? नॉन टर्मिनेटिंग, ठीक है। अब, अब यहाँ पर क्या है कि non terminating decimals can be, अब नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल जो है उसको दो भाग में बांटा जाता है, एक होता है रेकरिंग, एक, एक होता है नॉन रेकरिंग। रेकरिंग और नॉन रेकरिंग। तो रेकरिंग किसको बोला जाता है? रेकरिंग जैसे कि कोई नंबर लिखते हैं, जैसे 0.3 है उसके ऊपर ये लगा देते हैं, तो इसी को बोलते हैं रेकरिंग, ठीक है। तो ये part of the decimal repeats I repeats identity आई क्या है इंडिफिनेटली, इंडिफिनाइटली मतलब अनंत को क्या कहा जाता है? अनंत को रिपीट होते रहता है अनंत तक। जिसे कि रेकरिंग का मतलब होता है कि पार्ट ऑफ डेसिमल, ये पार्ट ऑफ डेसिमल मतलब डेसिमल का वैसा पार्ट जो कि रिपीट होते जाता है। जैसे यहाँ पर क्या है 1 4 2 8 5 7, 1 4 2 8 5 7, अब क्या होगा ये रिपीट होते जाएगा, रिपीट होते जाएगा, ठीक है। तो इसको इस, तो इसके ऊपर क्या करते हैं, इसे रिपीट होने के चलते रेकरिंग चढ़ा देते हैं, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे? रेकरिंग हो गया। अब नॉन रेकरिंग, नॉन रेकरिंग का मतलब हुआ no part of the decimal repeats identically, identically example जी, ठीक है। इसमें क्या होता है कि non recurring no part of the decimal repeats identically example pi बराबर इतना। नॉन रेकरिंग में क्या होता है कि उसमें जो डेसिमल पार्ट्स रिपीट नहीं होता है, अलग अलग आते रहता है, अलग अलग रहता है, आते रहता है, जैसे पाई का वैल्यू हो गया, ठीक है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। तो Check if a given rational number is terminating or not. तो कोई भी Rational number का, कोई भी Rational number का डेसिमल एक्सपेंशन है, एक डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग है या नहीं, उसको चेक कैसे करेंगे। ठीक है, तो आइए उसके बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि if a by b is a rational number, a, a और बी क्या है, a by b rational number है, then its decimal expansion would terminate if both of the following condition are satisfied. कब होगा टर्मिनेटिंग? टर्मिनेटिंग कब होगा? जब ये दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा तब जाके टर्मिनेटिंग होगा। पहला क्या है, ए और बी दोनों का एचसीएफ क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए, जिसे कि लिखते हैं ना ए बटा बी, जिसे थ्री बाई टू है, तो इसका एचसीएफ कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए। ये दोनों का एचसीएफ वन है, यानी कि ये क्या होगा, टर्मिनेटिंग होगा। ठीक है, लेकिन सेकेंड भी फॉलो करना चाहिए क्या, b can be expressed as a prime factorization of two and five, that is two का power m into f m into five का पावर एन, वेयर आइदर एम और एन और बोथ कैन बी जीरो। इसका कहने का मतलब ये है कि ये सेकेंड पहला पार्ट तो समझ में आ गया, दोनों का एचसीएफ वन होना चाहिए, लेकिन जो नीचे वाला पार्ट है ए बाई बी, बी का जो है, बी का जो प्राइम फैक्टराइजेशन होना चाहिए वो या तो टू का पावर कितना, कितना भी होना चाहिए या तो फाइव का पावर कितना होना चाहिए, मैटर नहीं करता है, टू और फाइव होना चाहिए, या तो दोनों होना चाहिए या तो दोनों में से कोई एक भी रहेगा। ठीक है, दोनों होना चाहिए तो दोनों होना चाहिए, टू का पावर एम और फाइव का पावर एन दोनों होना चाहिए, तब जाके वो क्या टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग होगा। जैसे कि मान लीजिए कि थ्री बाई टेन है, थ्री बाई टेन है, तो ये क्या हो जाएगा, two into two into five होगा इसका, तो ये वन वन हुआ, यानी कि टू इंटू फाइव के रूप में हो गया। अब ये दोनों का एचसीएफ भी कितना है, वन है, यानी कि ये टर्मिनेटिंग होगा। ठीक है, टर्मिनेटिंग होगा, यही बोल रहा था ये। ठीक है, अब आगे है, if the prime factorization of b contains any number then two, two और five, then the decimal expression of the that number will be recurring. फिर यहाँ पर क्या बोल रहा है कि अगर प्राइम फैक्टराइज बी के प्राइम फैक्टराइजेशन में दो और पाँच के अलावा कोई दूसरा नंबर आ गया, ठीक है, दो और पाँच के अलावा, जैसे कि ए बटा बी हुआ ना, तो बी का जब हम प्राइम फैक्टराइजेशन किए तो बी के प्राइम फैक्टराइजेशन में दो और पाँच के अलावा कोई दूसरा नंबर आ गया तो क्या बन जाएगा, रेकरिंग बन जाएगा। ठीक है, क्या बन जाएगा, रेकरिंग बन जाएगा। जैसे कि हम लिखते हैं थ्री बाई थ्री बाई लिखते हैं थर्टी, ठीक है, तो इसका सबसे पहले तो ये तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई टेन हो जाएगा, ये तो कट जाएगा, ये, ये, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टर्मिनेटिंग हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, टर्मिनेटिंग हो जाएगा, ठीक है, टर्मिनेटिंग हो जाएगा। लेकिन अगर टू आई फाइव के अलावा कोई दूसरा आ गया तो वो क्या हो जाएगा, रेकरिंग हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल वन बाई फोर्टी यहाँ पे लिखा हुआ है, जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव होगा, इसका क्या चाहिए, टर्मिनेटिंग होगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल है। वन बाई फोर्टी को डेसिमल में एक्सपेंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, टर्मिनेटिंग होगा। As H C F of one and forty is one, दोनों का क्या है, वन है, एंड द डेनोमिनेटर फोर्टी, इसको टू का पावर थ्री इंटू फाइव का पावर वन भी लिख सकते हैं। फोर्टी को करेंगे two into two into eight होगा, एट फाइव ज़ा फोर्टी, तो टू का पावर थ्री इंटू फाइव का पावर वन, तो टू का पावर और फाइव का पावर में टूटा ना, ठीक है। यानी कि टर्मिनेटिंग होने के लिए क्या होना पड़ेगा, ए और बी दोनों का H C F, H C F one होना चाहिए, और बी को टूटना चाहिए टू का पावर एम में और फाइव का पावर एन में। ये दोनों कंडीशन फॉलो करेगा तब जाके टर्मिनेटिंग होगा, नहीं तो टर्मिनेटिंग नहीं होगा, क्या हो जाएगा, रेकरिंग हो जाएगा, ठीक है। टू और फाइव के अलावा कोई दूसरा नंबर आ गया बीच में तो क्या हो जाएगा, रेकरिंग हो जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल है क्या, थ्री बाई सेवन बराबर इज ए रेकरिंग, क्या है ये, रेकरिंग है, क्यों है रेकरिंग, ये रेकरिंग है, क्यों है recurring, as H C F of three and seven is one, दोनों का एच सी एफ तो वन हुआ, लेकिन डिनोमिनेटर का जो पार्ट है वो सेवन का पावर वन हुआ, टू और फाइव कोई भी आया नहीं आया, इसीलिए ये क्या हो जाएगा, रेकरिंग हो जाएगा। यानी कि फर्स्ट कंडीशन तो फॉलो किया लेकिन सेकेंड कंडीशन को फॉलो नहीं किया, इसीलिए क्या हो गया, ये रेकरिंग हो गया। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, आज के लिए धन्यवाद, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलना, ठीक है। अगर वीडियो में कोई कमी बेसी होता हो तो वीडियो में कमेंट करके बताना, उसको हम सुधारने का कोशिश करेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।